बागपत जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक ने जिले में नागरिकता संशोधन बिल के को लेकर बागपत और बड़ौत शहर में भ्रमण कर शांति व्यवस्था पर की। उन्होंने भारी मात्रा में पुलिस फोर्स और पीएसी बल के साथ फ्लैग मार्च निकाला। साथ ही नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जनपद वासियों से शांतिपूर्ण और सौहार्दपूर्ण वातावरण बनाए रखने और अफवाहों पर ध्यान न देने की अपील की। डीएम शकुंतला गौतम ने कहा कि जनपद के संपूर्ण क्षेत्र में धारा 144 लागू है। ऐसे में शहर में अमन चैन कायम रखने की हम सबकी जिम्मेदारी है। बागपत सांसद डॉक्टर सतपाल सिंह ने भी बागपत जनपद के सभी लोगों से अपील की कि नागरिक संशोधन कानून का सम्मान करें, क्योंकि ये कानून नागरिकता दिए जाने के पक्ष में है।
जुमे की नमाज़ के बाद अल्लाह से दुआ करके अपने अपने घरों में पहुंच जाए। रास्तों में न खड़े होने की ज़रूरत है और न किसी की अफवाह में या किसी के बहकावे में आने की ज़रूरत है। हमारी सबसे पहली ज़रूरत इस बात की है कि हमारे बागपत ज़िले का, बड़ौत का अमन चैन बरकरार रहे, ये मेरी आपसे गुजारिश है।
मैं बागपत क्षेत्र के सभी अपने नागरिक भाई और बहनों से एक ज़रूर अपील करना चाहूँगा कि अभी हाल में भारत सरकार द्वारा, संसद द्वारा जो कानून, जिसको हम लोग नागरिकता संशोधन कानून कहते हैं, पास किया गया है। ये कानून किसी भी वर्ग के, किसी भी समुदाय के खिलाफ नहीं है, किसी भारतीय नागरिक के खिलाफ नहीं है, किसी को डरने की ज़रूरत नहीं है। और कोई भी व्यक्ति, मैं सब लोगों से ये अपील करूँगा, किसी के बहकावे में न आए। लोग इसके बारे में दुष्प्रचार कर रहे हैं, बहका रहे हैं कि विशेष रूप से ये मुसलमान भाइयों के अल्पसंख्यकों के खिलाफ है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और इसलिए मैं सभी लोगों से ये निवेदन करूँगा कि सभी लोग हमारे जिला प्रशासन के, हमारे जितने भी उत्तर प्रदेश में हमारे जो अधिकारी हैं, चाहे वो जिला प्रशासन हो, चाहे पुलिस प्रशासन हो, उनको सब लोग मदद करेंगे।
मैडम फ्लैग मार्च निकाला गया है।
आज शुक्रवार की नमाज है, इसको लेकर बागपत कस्बे में और बड़ौत में, खेकड़ा में जो हमारे सेंसिटिव एरिया है उनमें फ्लैग मार्च किया जा रहा है। लगातार जो हमारे चार जो जोनल मजिस्ट्रेट हैं और सोलह सेक्टर मजिस्ट्रेट हैं वो अपने पुलिस काउंटर पार्ट अधिकारियों के साथ मोबाइल हैं और फ्लैग मार्च निकाला है। इसके बाद फुट पेट्रोलिंग भी जो सेंसिटिव मिश्रित आबादी वाले इलाके उनमें फुट पेट्रोलिंग की जा रही है। इसके अतिरिक्त जो हमारे धर्मगुरु हैं उन उनसे बात करके उनके उनके द्वारा भी वीडियो अपना जारी करके जो है शांति की अपील की जा रही है कि सभी लोग जो है नमाज के बाद जो है वो तीन तीन चार चार के ग्रुपों में, पाँच के ग्रुपों में अपना जाएंगे और शांतिपूर्वक नमाज समाप्त करने के बाद जाएंगे। यहाँ ये ये भी व्यवस्था की है कि यदि कोई ज्ञापन देना चाहता है तो उसी मस्जिद पर ही या जो राजनीतिक संगठन के कोई लोग हैं तो अपने कार्यालय पे ही उनके ज्ञापन लिए जाने की व्यवस्था है।